हेलो दोस्तों, माई हिस्ट्री नोट्स में आपका स्वागत है। आज हम जिस क्वेश्चन के बारे में बात करेंगे वो है सत्रहवीं एवं अठारहवीं शताब्दी के प्रारंभ में भारत के महासागरीय व्यापार के तरीकों का संक्षिप्त विवरण दीजिए। इसका मुगल अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव था? तो चलिए शुरू करते हैं। सत्रहवीं शताब्दी के मध्यकाल में पुर्तगाल, डच, फ्रांस, अंग्रेज तथा अन्य यूरोपीय देश भारत से व्यापार करने के इच्छुक थे। इन देशों में भारत से व्यापार करने के लिए प्रतिस्पर्धा हुई, जिसमें अंग्रेज सफल रहे। मुगल काल में भारत का विदेशी व्यापार उन्नत अवस्था में था। मुगल संरक्षण में देश में कई उद्योगों का विकास हुआ। भारत में बनी वस्तुएँ जल और स्थल दोनों मार्गों से यूरोप के बाजारों तक जाती थी। दोस्तों, सत्रहवीं शताब्दी में पुर्तगाल, डच, फ्रांस, अंग्रेज तथा अन्य यूरोपीय देश भारत से व्यापार करना चाहते थे और व्यापार करने के लिए इन देशों में आपस में प्रतिस्पर्धा भी हुई, जिसमें अंग्रेज सफल रहे। और इस दौरान भारत का विदेशी व्यापार सबसे उन्नत व्यवस्था में रहा। और उसकी उन्नत व्यवस्था में रहने की कारण था, वो था मुगल संरक्षण। मुगल जो थे, उद्योगों को, कंपनियों को जो स्टैब्लिश होती थी, उनको संरक्षण देते थे, रियायतें प्रदान करते थे। और भारत में व्यापार जल मार्ग और थल मार्ग दोनों से किया जाता था। सामान लाना ले जाना दोनों मार्गों से किया जाता था। मुगल काल में आयात की प्रमुख वस्तुओं में सोना, घोड़ा, जस्ता, तांबा तथा हीरे जवाहरात आदि एवं निर्यात की वस्तुओं में कपड़े, काली मिर्च और अफीम आदि प्रमुख थे। सत्रहवीं शताब्दी को भारत के समुद्री व्यापार और कपड़े के व्यापार का स्वर्णिम काल भी कहा गया है। जिन वस्तुओं का भारत में आयात किया जाता था, उसमें सोना, घोड़ा, जस्ता, तांबा तथा हीरे जवाहरात आदि शामिल थे और जिन वस्तुओं का निर्यात किया जाता था उसमें कपड़े, काली मिर्च और अफीम आदि शामिल थी। और सत्रहवीं शताब्दी में भारत का व्यापार इतना बड़े पैमाने पर हो रहा था कि इस काल को स्वर्णिम काल भी कहा गया है। जो भी हो, किंतु भारत में व्यापार की प्रमुख विशेषता यूरोपियों का भारत में आगमन था। इनके आने से भारत के विदेशी व्यापार में कई गुना वृद्धि हुई। विदेशी व्यापार में भारत का निर्यात अधिक था, जबकि आयात की मात्रा कम थी। दोस्तों, जो भारत में व्यापार को बढ़ावा मिला वो विदेशी कंपनियों के आने से मिला और भारत के व्यापार में इससे कई गुना वृद्धि भी हुई। और भारत में सबसे ज़्यादा निर्यात किया जाता था आयात की तुलना में। मतलब यहाँ से विदेशों में ज़्यादातर वस्तुएं भेजी जाती थी और विदेशों से यहाँ बहुत कम वस्तुएँ लाई जाती थी। इस काल में कपड़ा उत्पादन अपने उत्कर्ष पर पहुँच गया था। निर्यात बढ़ने से उत्पादन में काफ़ी तेज़ी से वृद्धि हुई। डच तथा अंग्रेजों ने भारत के कपड़ों का व्यापार करना शुरू कर दिया। भारत में व्यापार करने के लिए कपड़ों की कई किस्में उपलब्ध थी, जैसे सूती कपड़े तथा मलमल। रंगीन कपड़ों की विदेश में खूब मांग थी। गुजरात और बंगाल के रेशमी वस्त्रों का भी निर्यात होता था।
इस काल में कपड़े का जो व्यापार था वो अपने उत्कर्ष पर पहुँच गया और निर्यात बढ़ने से इसके उत्पादन की संख्या में भी वृद्धि हुई। और भारत में कपड़ों की किस्में दो तरह की पाई जाती थी, जो इसकी विदेशों में बहुत मांग थी। वह था सूती कपड़े तथा मलमल। और भारत के रंगीन कपड़ों की भी जो है विदेशों में बहुत मांग थी। इस काल में शीरा का व्यापार बड़े पैमाने पर किया जाता था। शीरा से बारूद बनाया जाता था और इसकी यूरोप में काफ़ी मांग थी। डच कंपनी ने इसका निर्यात कोरोमंडल से आरंभ किया। इसके बाद अंग्रेज़ों ने इसका अनुसरण किया। सीरा एक ऐसा पदार्थ था जिससे बारूद बनाया जाता था और इसकी यूरोप में बहुत मांग थी। शुरुआत में डच कंपनी ने इसका निर्यात बाहर देशों में किया और उसका अनुसरण अंग्रेज़ों ने किया और उन्होंने भी बाहर देशों में इसका निर्यात किया। उत्तरी भारत, पंजाब, सिंध और गुजरात में नील का उत्पादन होता था। इसका इस्तेमाल रंगाई के लिए नीले रंग के रूप में होता था। सोलहवीं शताब्दी के अंत में पुर्तगाली इसका निर्यात करने लगे थे। सत्रहवीं शताब्दी में डच और अंग्रेज़ों ने इसका निर्यात आरंभ किया। ऊनी कपड़ों की रंगाई के लिए यूरोप में इसकी मांग अधिक थी। उस दौरान इसे प्राप्त करने के लिए डच, अंग्रेज़, ईरानियों तथा मुगलों के बीच प्रतिद्वंदिता शुरू हो गई। भारत से अफीम का निर्यात भी किया जाता था। इसकी आपूर्ति मुख्य रूप से बिहार और मालवा से की जाती थी। में व्यापार के लिए नील का उत्पादन भी बहुत बड़े पैमाने पर किया जाता था और इसका उत्पादन पंजाब, सिंध और गुजरात में सबसे ज़्यादा था और इसका इस्तेमाल कपड़ों को नीले रंग में रंगने के लिए किया जाता था। सोलहवीं शताब्दी में सबसे पहले इसे पुर्तगालियों ने निर्यात किया। उसके बाद सत्रहवीं शताब्दी में डच और अंग्रेज़ों ने इसका निर्यात शुरू किया और उस समय इसे प्राप्त करने के लिए डच, अंग्रेज़, ईरानी तथा मुगलों के बीच आपसी प्रतिद्वंदिता भी शुरू हो गई थी। और इसके बाद जो है भारत में अफीम का निर्यात भी बहुत बड़े पैमाने पर किया जाता था और इसे जहाँ सबसे ज़्यादा उगाया जाता था वो बिहार और मालवा का क्षेत्र थे। यहाँ पर इन्हें सबसे ज़्यादा इसका उत्पादन किया जाता था। भारत में कुछ चुनी हुई वस्तुओं का आयात होता था। इसमें मुख्य आयात चांदी का था। इसके अलावा भारत में सीसा और पारे का भी आयात होता था। अंग्रेज़ चीन से भारत में रेशम और चीनी मिट्टी के बर्तन का आयात करते थे। फारस से अच्छे किस्म की शराब, कालीन और इत्र का आयात होता था। यूरोप में निर्मित घड़ियाँ, चांदी के बर्तनों और छोटे औजारों की भारत के कुलीन वर्गों में मांग थी। अरब सागर और बंगाल की खाड़ी आयात के प्रमुख समुद्री मार्ग थे। भारत में समुद्री मार्ग और थल मार्ग से घोड़ों का आयात किया जाता था। बाहर से जो भारत में आयात किया जाता था उसमें कुछ चुनी हुई वस्तुएँ थी, जैसे चांदी, सीसा और पारा। इसके अलावा चीनी मिट्टी के बर्तन, रेशम, शराब, कालीन, इत्र और यूरोप से घड़ियाँ, चांदी के बर्तनों और छोटे औजारों को का आयात किया जाता था। और आयात करने का जो प्रमुख मार्ग था वो अरब सागर और बंगाल की खाड़ी के द्वारा होता था।
और भारत में घोड़ों का भी आयात किया जाता था और ये समुद्री मार्ग और थल मार्ग दोनों मार्गों से किया जाता था। यूरोपीय कंपनियाँ अपने व्यापार की सुरक्षा तथा व्यापार पर एकाधिकार स्थापित करने के लिए नौसैनिक शक्ति का प्रयोग करती थी। नौसैनिक शक्ति का इस्तेमाल स्थानीय शासकों से सुविधाएँ प्राप्त करने के लिए भी किया जाता था। दोस्तों, जो बाहरी कंपनियाँ थी, यूरोपीय कंपनियाँ, वो अपने व्यापार को सुरक्षित रखने के लिए नौसैनिक शक्ति का इस्तेमाल करती थी और वो अपनी इन सैनिक शक्ति का इस्तेमाल एकाधिकार पाने के लिए भी करती थी। जैसे कि कोई शासक यदि उनको कुछ सुविधाएँ नहीं देता था तो अपने नौसैनिक शक्ति का इस्तेमाल करते थे बलपूर्वक और उनसे सुविधाएँ प्राप्त करते थे। तो इसमें जो है ये नौसैनिक शक्ति सहायता प्रदान करती थी। डच कंपनियाँ भारत के कपड़ों के बदले इंडोनेशिया से मसाले प्राप्त करते थे और उन्हें भारत और यूरोप में बेचने के लिए ले जाते थे। देश में विकसित असंगठित वित्तीय और परिवहन व्यवस्था के कारण यूरोपीय व्यापारी देश के एक छोर से दूसरे छोर तक पैसा और माल को आसानी से पहुँचा पाते थे। दोस्तों, उस समय भारत में परिवहन व्यवस्था और वित्त व्यवस्था काफ़ी विकसित हो चुकी थी, जिसके ज़रिए यूरोपीय व्यापारी अपने सामान को एक कोने से दूसरे कोने तक आसानी से ले जा सकते थे। और ये जो कंपनियाँ थी, यूरोपीय कंपनियाँ, ये भारत प्रदेशों को जीतने का भी प्रयास करती थी, ताकि उसके राजस्व का इस्तेमाल अपने व्यापार में कर सके और अधिक लाभ कमा सके। अमेरिका से बड़ी मात्रा में सोना चांदी का आयात किया जाता था। वॉलस्टाइन कहते हैं कि सोने चांदी का इस्तेमाल धर्म स्थलों में किया जाता था और खजानों में गाड़ दिया जाता था। सोने चांदी का इस्तेमाल सिक्के बनाने के लिए भी किया जाता था। इसे मुद्रा प्रणाली का प्रचलन बढ़ा और मौद्रीकरण का विकास हुआ। दोस्तों, अमेरिका से सबसे ज़्यादा भारत में सोना और चांदी लाया जाता था। इतिहासकार वॉलस्टाइन कहते हैं कि इन सोने चांदी का इस्तेमाल भारत के धार्मिक स्थलों पर किया जाता था और इनको जो है खजानों में गाड़ा भी जाता था और इन्हीं सोना चांदी को पिघलाकर सिक्के भी बनाए जाते थे, जिससे कि यह मुद्रा प्रणाली का प्रचलन बढ़ा और मौद्रीकरण का विकास हुआ। व्यापार में जहाज़ के मालिकों की कई कोटियाँ होती थी। एक तरफ़ वह मालिक थे जिनके पास जहाज़ का पूरा बेड़ा होता था। अन्य जाल जहाज़ मालिक भी थे जिनके पास पाँच से दस जहाज़ होते थे। दूसरी कोटि में वो लोग थे जिनके पास एक भी जहाज़ नहीं थे और ये लोग जहाज़ को किराए पर लेकर व्यापार करते थे। तीसरी कोटि में शासक, राजकुमार, शाही परिवार के अन्य लोग, सैनिक, अधिकारी और अमीर लोग थे। इन लोगों के पास अपने गोदाम होते थे जहाँ पर ये अपने व्यापारिक माल को रखते थे।
उस समय जहाज़ के मालिकों की भी अलग अलग श्रेणियाँ थी। सबसे पहले तो वो जहाज़ के मालिक थे जिनके पास बहुत सारे जहाज़ थे और उसके बाद आते थे वो लोग जिनके पास एक भी जहाज़ नहीं थे और ये लोग जो है व्यापार करने के लिए जहाज़ किराए पर लेते थे। और इनके बाद जो आते थे वो थे शासक, राजकुमार, शाही परिवार के लोग, सैनिक, अधिकारी और अमीर लोग। ये लोग भी व्यापार करते थे और इनके पास व्यापार करने के लिए अपने अलग गोदाम हुआ करते थे, जिनमें ये अपने व्यापारिक माल को रखते थे। मुगल अर्थव्यवस्था पर प्रभाव। जब वाणिज्य का विकास हुआ तो मुगल शासक और अमीर भी व्यापार में संलग्न हो गए। प्रशासनिक अधिकारियों ने व्यापार में लाभ कमाने के लिए इनका अनुसरण किया। कुछ अधिकारी अपने अपने क्षेत्रों पर एकाधिकार प्राप्त करने की कोशिश करते थे ताकि व्यापार में अधिक से अधिक लाभ कमा सके। मुगल शासक जहांगीर, नूरजहां, शाहजहां, दारा शिकोह और औरंगज़ेब यह सभी व्यापार करते थे और इनके अपने जहाज़ होते थे। शाही परिवार के लोग व्यापारियों को व्यापार के लिए पैसा भी उधार देते थे। व्यापार का प्रभाव मुगल अर्थव्यवस्था पर भी पड़ा। मुगल शासक भी जो है अब व्यापार में लाभ कमाने के लिए व्यापार करने लगे और इनको देखते देखते कुछ प्रशासनिक अधिकारी भी व्यापार करने लगे। कुछ अधिकारी ऐसे थे जो अपने क्षेत्र पर एकाधिकार प्राप्त करना चाहते थे ताकि उस क्षेत्र पर उनको ज़्यादा से ज़्यादा लाभ प्राप्त हो सके। उस दौरान मुगल शासकों में जहांगीर, नूरजहां, शाहजहां, दारा शिकोह और औरंगज़ेब सभी मुगल शासकों ने व्यापार किया और इन मुगल शासकों के अपने अपने जहाज़ भी होते थे। और ये मुगल शासक व्यापारियों को व्यापार करने के लिए पैसे भी उधार देते थे। व्यापारी शासक के दरबार में अपने वकील या एजेंट रखते थे, जिनके माध्यम से वह किसी शिकायत को दूर रखने तथा शिकायत दर्ज कराने का काम करते थे। उस समय के जो व्यापारी है, वो शासकों के दरबार में अपने वकील या एजेंट रखते थे, ताकि कोई भी दिक्कत आए तो उसका वो आसानी से समाधान निकाल सके। मुगल शासक व्यापार को मुक्त रखना चाहते थे, इसलिए उन्होंने अपनी शक्ति का इस्तेमाल यह तय करने के लिए किया कि अपने प्रदेश में किसे व्यापार करने दें और किसे नहीं। इन्होंने विदेशियों को किले बनवाने और सशस्त्र स्थापनाएँ करने से मनाही कर दी। मुगल शासक चाहते थे कि व्यापार मुक्त रहे, इसलिए वो हर किसी को जो है व्यापार नहीं करने देते थे और कुछ विदेशी लोगों को किले बनवाने और कुछ सशस्त्र उद्योगों की स्थापनाएँ करने से मना कर देते थे, जिससे कि वो व्यापार को मुक्त और सुरक्षित रख सके। सत्रहवीं शताब्दी में भारत के विभिन्न प्रांतों के बीच व्यापारिक गतिविधियाँ विकसित हो चुकी थी। तटीय प्रदेशों से समुद्र मार्ग के ज़रिए व्यापार किया जाता था।
विदेशी व्यापार का नियंत्रण भारत के पक्ष में था। एशिया और यूरोप के देशों में भारतीय माल लाया और ले जाया जाता था। यूरोपीय कंपनियों के आ जाने से विदेशी व्यापार में काफ़ी वृद्धि हुई। मुगल शासक व्यापार की सभी वस्तुओं पर कर और शुल्क लगाते थे तथा रियायतें भी देते थे। यूरोपीय कंपनियाँ भारत के शासकों से ज़्यादा से ज़्यादा रियायतें प्राप्त करने का प्रयास करते थे। मुगल शासक भी अपनी आय बढ़ाने के लिए तथा लाभ कमाने के लिए व्यापार करते थे। तो दोस्तों, इसके साथ हमारा ये टॉपिक भी समाप्त हुआ और इसे देखने के लिए आपका शुक्रिया। तो चलिए मिलते हैं अब नेक्स्ट टॉपिक में।